जय हिंद बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं Evans tries an O level. आइए आगे पढ़ें। Evans was lathering his face vigorously when Stephens brought in two small square tables. Evans अपने चेहरे पे शेव करने के लिए लादर लगा रहा था। लादरिंग का मतलब क्या होता है? झाग बनाना। तो वो शेविंग क्रीम से झाग बना रहा था अपने चेहरे पे। विग्रसली का मतलब क्या है? बहुत ज़ोर से, बहुत तीव्रता से। तो वो बहुत तीव्रता से झाग बना रहा था अपने चेहरे पे शेव करने के लिए। जिस समय स्टीफन्स अंदर आया तो वो अपने साथ में दो छोटे चौकोर टेबल लेकर आया हुआ था। And set them opposite each other in the narrow space between the bunk on the one side and on the other a distempered stone wall. अब उसने वो टेबल आमने सामने रख दिए। तो एक टेबल के पीछे एक डिस्टेम्पर्ड वॉल थी और एक टेबल के पीछे जो मुख्य द्वार था वो था। Next Stephens brought in two hard chairs. उसके बाद स्टीफन्स दो हार्ड चेयर्स भी लेकर आया। The slightly less battered of which he placed in front of the table which stood nearer the cell door. और जो उसमें से कम बैटर्ड थी, यानी कि कम खराब सी चेयर थी, वो उसने उस टेबल के सामने रख दी जो टेबल सेल के दरवाजे के सबसे नज़दीक था। नियरर यानी कि नज़दीक होना या फिर करीब होना। प्लेस्ड का मतलब क्या है? रख देना। इन फ्रंट ऑफ़ का मतलब क्या है? सामने रख देना। बैटर्ड यानी कि थोड़ी सी पुरानी सी, थोड़ी सी खराब हुई, थोड़ी घिसी हुई सी। Jackson put in a brief final appearance. Behave yourself laddie. Jackson बीच में ही बस थोड़ी देर के लिए आया। अपेयरेंस देने का मतलब है थोड़ी देर के लिए प्रकट होना या थोड़ी देर के लिए आना। थोड़ी देर के लिए आया और बोला, बिहेव योरसेल्फ लैडी, ठीक से बिहेव करना। लैडी यहाँ पर कौन है? Evans. Evans turned and nodded. Evans पीछे मुड़ा और उसने हामी में सिर हिलाया। And these, Jackson pointed to the pin ups off. और ये जैक्सन ने पिनअप्स की तरफ़ इशारा किया। पिनअप्स क्या था? जो दीवारों पे उसने लिख करके कुछ लगाया हुआ था। उसने इशारा किया कि इनको भी उतार दो। आपने देखा होगा जब कभी आपकी कक्षा में परीक्षा का समय होता है तो दीवार पे जितने भी पोस्टर्स लगे होते हैं या दीवार पे जितने भी चार्ट्स लगे होते हैं उन सबको ढक दिया जाता है और या फिर उन्हें नीचे उतार दिया जाता है। बिल्कुल वैसे ही। Evans turned and nodded again. Evans मुड़ा और उसने फिर से हामी में सिर हिलाया। I was gonna take them down anyway. मैं तो वैसे भी उतारने ही वाला था। A minister, isn't he? Minister है ना जो आ रहा है। The chap coming to sit in, I mean जो व्यक्ति यहाँ पर आने वाला है, पादरी है ना वो। And how did you know that? और ये तुम्हें कैसे पता? Asked Jackson quietly. Jackson ने धीरे से पूछा। Well, I had to sign some forms, didn't I? And I couldn't help. वो ये है कि मुझे कुछ फॉर्म साइन करने थे।
और फॉर्म साइन करते समय मेरी नज़र पढ़ी गई। Evans drew the razor carefully down his left cheek and left a neat swath in a white lather. Evans ने बहुत ही ध्यान से अपने लेफ़्ट चीक यानी कि अपने बाएँ गाल पे and left a neat swath in the white lather और एकदम नीट सा निशान उसने छोड़ दिया, जहाँ से उसने रेजर घुमाया। व्हाइट लादर क्या है? सफ़ेद रंग का झाग। Can I ask you something Mister Jackson Mister Jackson क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? Why did they have to bug me in this cell? He nodded his head vaguely to a point above the door. उन्हें मुझे इस सेल में बग करने की क्या ज़रूरत थी? उसने अपने सिर से दरवाजे के ऊपर एक तरफ़ इशारा किया। अब इसमें बग का मतलब क्या है? बग का मतलब यह है कि उन्होंने एक तार लगाई हुई थी इवांस के सेल में, जिससे कि वो दूर बैठकर इवान के यहाँ पे क्या हो रहा है, वो सब कुछ सुन सकते थे। Not a very neat job conceded Jackson Jackson ने उसकी तरफ़ देखते हुए बोला, ज़्यादा अच्छी तरह से नहीं किया इन्होंने, ज़्यादा सफ़ाई से काम नहीं किया है। They not you don't honestly think I am going to try to तुम्हें सच में ऐसा लगता तो नहीं कि मैं कोशिश करूँगा यहाँ से निकलने की? They are taking no chances Evans nobody in his senses would take any chance with you वो कोई चांस नहीं ले रहे। इवांस कोई भी अपने सेंसेस में, कोई भी अपने होशो हवास में तुम्हारे साथ तो बिल्कुल भी चांस नहीं लेगा। ऐसा क्यों कहा जैक्सन ने? क्योंकि इवांस पहले ही तीन बार जेल तोड़ के भाग चुका था। इसलिए। Who is going to listen in कौन सुनेगा इसको जो तार लगाई है? I tell you who is going to listen in laddie मैं तुम्हें बताऊँगा कौन सुनने वाला है। It's the governor himself see governor खुद सुनने वाला है, समझे? He don't trust you a bloody inch and nor do I वो तुम पर रत्ती भर भी विश्वास नहीं करता और ना ही मैं करता हूँ। ब्लडी इंच इस केस में अगर हम इसको हिंदी में अनुवाद करें तो इसका मतलब है रत्ती भर। ये एक एक्सप्रेशन है, जैसे इंग्लिश में हम ब्लडी इंच कहेंगे, उसी प्रकार से हिंदी में अगर हमें ये एक्सप्रेशन देना हो, यानी कि ये भाव व्यक्त करना हो तो हम यही कहेंगे कि गवर्नर तुम्हारे ऊपर रत्ती भर भी भरोसा नहीं करता और ना ही मैं। I'll be watching you like a hawk, Evans. So keep your nose clean. Clear? He walked towards the door. मैं तुम्हारे ऊपर बाज की तरह नज़र रखूँगा। वॉचिंग का मतलब है नज़र रखना या देखना। हॉक यानी कि बाज। तो keep your nose clean clear तो इसका मतलब तुम ध्यान से रहना। कोई गड़बड़ मत करना। क्लियर समझ आया? ये कहते हुए वो दरवाजे की तरफ़ चला गया। Evans nodded Ivan ने फिर से हिलाया। He'd already thought of that, and number two handkerchief was lying ready on the bunk, a neatly folded square of off-white linen. Evans ने पहले ही उस चीज़ के बारे में सोच लिया था और नंबर टू हैंकरचीफ एकदम तैयार बंक में पड़ी हुई थी। बहुत ही सावधानी से, बहुत ही अच्छी तरह से फोल्ड करी हुई ऑफ़ वाइट लिनन यानी कि ऑफ़ वाइट कलर के कपड़े की। Just one more thing Einstein एक और बात आइंस्टाइन या व्हाट्स दैट हाँ बोलो। Good luck old son. In the little lodge just inside the prison's main gates, the Reverend S. McLeary signed his name neatly in the visitors' book. अब एक छोटे से लॉज में, जो बिल्कुल प्रिजन गेट के अंदर थी, एक छोटी सी लॉज थी, यानी कि छोटा सा कमरा सा बना हुआ था। रेवरेंड एस मैकलेरी ने बहुत ही सफ़ाई से, बहुत ही ध्यान से अपना नाम विजिटर्स बुक में एंटर किया। And thence walked side by side with a silent prison officer across the exercise yard to D wing. और उसके बाद देंस का मतलब है उसके बाद उसके बाद एक बहुत ही साइलेंट प्रिजन ऑफिसर यानी कि जो जेल का एक अधिकारी था, जो बहुत ही चुपचाप चल रहा था, उसके साथ चलते चलते एक्सरसाइज यार्ड से होते हुए डी विंग में पहुँच गया। डी विंग कौन सी जगह थी? जहाँ पर इवांस का सेल है। Where he was greeted by Jackson जहाँ पर उसका स्वागत जैक्सन ने किया। The wing's heavy outer door was unlocked उस विंग का, उसका बाहर का जो बहुत भारी दरवाज़ा था, उसे खोला गया। अनलॉक्ड का मतलब होता है खोलना। एंड लॉक्ड बिहाइंड देम और उसके बाद वापस बंद कर दिया गया। The heavy inner door the same अंदर एक और दरवाज़ा था, वो भी काफ़ी भारी था, उसको भी ऐसे ही खोला गया और उसके बाद बंद कर दिया गया। And McLeary was handed into Stephen's keeping और मैकलेरी को स्टीफन के हवाले कर दिया गया। हैंडेड इनटू स्टीफन्स कीपिंग का मतलब है स्टीफन्स के हवाले कर देना। Get the razor murmured Jackson Jackson ने धीरे से कहा रेजर ले लो। स्टीफन्स नॉडेड स्टीफन्स ने सिर हिलाया। Well keep your eyes skinned clear अपनी आँखें खोली रखना, ठीक है? स्टीफन्स नॉडेड अगेन स्टीफन्स ने फिर से सिर हिलाया and McLeary his feet clanging up the iron stairs followed his new guide and finally stood before a cell door, where Stephens opened the peephole and looked through. उसके बाद मैकलेरी स्टीफन्स के पीछे पीछे चल दिया। फॉलोड का मतलब है पीछे पीछे चलना। न्यू गाइड कौन है? स्टीफन्स क्योंकि स्टीफन्स के हवाले कर दिया गया था उसको। तो वो दोनों के दोनों लोहे की जो सीढ़ियाँ थी, उनसे ऊपर चलने लगे। और मैकलेरी के पैरों की आवाज़ उन सीढ़ियों पे आ रही थी, उसकी बूट्स की आवाज़। क्लैंगिंग का मतलब है बजने की आवाज़। तो जब हम चलते हैं तो जब हम शूज़ पहन के चलते हैं तो कैसी आवाज़ आती है? वैसी ही आवाज़।
And finally stood before a cell door और आखिर में वो लोग एक सेल डोर के आगे जाकर खड़े हो गए, जहाँ से स्टीफन ने पीप होल खोला। पीप होल यानी कि छोटा सा होल होता है जिसके थ्रू आप देख सकते हैं दरवाजे के आर पार। उसमें से स्टीफन ने देखा दैट्स हिम सर वो अंदर है sir Evans facing the door sat quietly at the farther of the two tables. और अंदर इवांस बैठा हुआ था। इवांस फेसिंग द डोर वो चुपचाप बैठा हुआ था, दोनों टेबल्स के सबसे पीछे, सबसे दूर। His whole attention riveted to a text book of elementary German grammar. उसका पूरा का पूरा ध्यान एक टेक्स्ट बुक में केंद्रित था। रिवेटेड का मतलब है केंद्रित होना, अटेंशन यानी कि ध्यान। उसका पूरा का पूरा ध्यान एक टेक्स्ट बुक यानी कि एक किताब में केंद्रित था। कौन सी किताब थी वो? एलिमेंट्री जर्मन ग्रामर, क्योंकि आज उसका एग्ज़ाम एलिमेंट्री जर्मन ग्रामर का था। Stephens took the key from its ring. Stephens ने छलने में से चाबी निकाली। And the cell lock sprang back with a thudded metallic twang. और उसके बाद जो सेल का ताला था, स्प्रैंग बैक का मतलब है पीछे की तरफ़ घूमना, एकदम पीछे की तरफ़ घूमा, with a thudded metallic twang, एकदम मेटालिक, एकदम जैसे लोहे के घूमने की आवाज़ जो आती है, एकदम लोहे के घूमने की आवाज़ आई। ट्वैंग यानी कि आवाज़ आना, थडेड यानी भारी चीज़ की घूमने की आवाज़ आना। अब जेल का ताला था तो वो भारी तो था ही, तो इस कारण से जब उसमें चाबी लगा के उसे घुमाया गया तो उसमें काफ़ी ज़ोर की आवाज़ आई। तो मैकलेरी भी पहुँच चुका है, स्टीफन उसके साथ में है, इवांस अपने सेल के अंदर है अपनी बुक के साथ, पूरी तरह से तैयारी हो चुकी है। अब आगे क्या होगा ये हम अगले वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को अब हम यहीं रोकते हैं। धन्यवाद।